तो RESPIRATION IN PLANTS, देख हम लोगों ने फोटोसिंथेसिस से पहले पढ़ा था। फोटोसिंथेसिस में क्या देखा था कि प्लांट जो है सोलर रेडिएशंस को <clears throat> केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। मतलब जैसे फोटो, फोटोसिंथेसिस में जो पहला स्टेप था तुम्हारा, जिसमें क्या होता था, लाइट रिएक्शंस। तो लाइट रिएक्शंस में सोलर एनर्जी केमिकल एनर्जी मैंने एनएडीपीएच और एटीपी में कन्वर्ट हो जाता था। अब प्लांट उस एटीपी और एनएडीपी मतलब केमिकल एनर्जी को स्टोर करना चाहता है, तो वो क्या करता था, डार्क रिएक्शन करता था और फूड बनाता था, ग्लूकोज बनाता था, ग्लूकोज सुक्रोज के फॉर्म में प्लांट में स्टोर हो जाता था। जब प्लांट या एनिमल्स, ये एक्चुअली में देख प्लांट का हम लोग पढ़ रहे हैं भलो RESPIRATION IN PLANTS, बट ये तुम कंसिडर कर सकते हो दैट्स अ सेलुलर RESPIRATION. तो अब प्लांट ने जो फूड के फॉर्म में एनर्जी को स्टोर करके रखा था, उस एनर्जी को कैसे दूसरे ऑर्गेनिज्म कैसे उसको यूज करेंगे, मतलब उसमें जो एटीपी एनएडीपीएच के बेसिस पे कार्बन को फिक्स किया गया था, तो अब उस कार्बन को तोड़ के, मतलब ग्लूकोज को तोड़ के उसमें से एटीपी और एनएडीपीएच कैसे ड्राइव करता है, वही प्रोसेस है RESPIRATION. तो ये हम लोगों को RESPIRATION में पढ़ना है। द RESPIRATION का डेफिनेशन सीधे सीधे होता है oxidation of food materials, breaking of carbon carbon bonds, complex molecules within the cell and release energy for the ATP synthesis is called the cellular respiration. मतलब जो एटीपी, देख सोलर रेडिएशन से, जो सोलर एनर्जी से जो एटीपी बना था वो फूड के फॉर्म में जमा हो गया था। अब उसी कार्बन बॉन्ड्स को तोड़ेंगे, एनर्जी जो निकलता है उसे एटीपी वापस से बना लेते हैं। अब इस एटीपी को, सेलुलर एटीपी को यूज कर सकते हैं सीधे अलग-अलग मेटाबॉलिज्म्स में। कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं? Absorption, transport, movement, reproduction, breathing, हर जगह पे इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। मैंने प्लांट्स भी यूज करता है, हम लोग भी यूज करते हैं, ठीक है ना। Ultimate source for the respiration क्या हो गया इसमें, फोटोसिंथेसिस ही होता है। अभी इसी चीज को मैं समझा रहा था। अब यहाँ पे आता है नेक्स्ट पॉइंट है कि रिस्पायरेटरी सबस्ट्रेट क्या क्या हो सकता है, मतलब RESPIRATION में किस किस सबस्ट्रेट्स का यूज होता है, ठीक है ना, किस किस सबस्ट्रेट का यूज होता है। तो हम लोगों के दिमाग में सबसे पहले क्या आता है, ग्लूकोज, क्योंकि हम लोगों ने जब भी रिएक्शंस पढ़ा तो ग्लूकोज वाला ही पढ़ा है। लेकिन ऐसा नहीं है, कार्बोहाइड्रेट तो है ही है, कार्बोहाइड्रेट है मतलब ये मोस्ट कॉमन होता है और सबसे ज्यादा मतलब प्रेफरेबल फॉर्म होता है RESPIRATION के लिए, ठीक है। बट इसके अलावा प्रोटीन और फैट का भी ऑक्सीडेशन हो सकता है। इसके अलावा कुछ ऑर्गेनिक एसिड है उसका भी यूज हो सकता है as a substrate for the respiration. मतलब प्रोटीन के ब्रेकडाउन से, फैट के ब्रेकडाउन से और ऑर्गेनिक एसिड के ब्रेकडाउन से भी हमें एटीपी मिलता है, ठीक है। इससे भी हम क्या मिल सकता है, एटीपी मिलता है। तो दोनों जगह से हम एटीपी ड्राइव कर सकते हैं, है ना। The energy release is not directly used use but it's क्या होता है, सिंथेसाइज एटीपी। अब ये कैसे डायरेक्टली नहीं यूज कर सकते हैं, मतलब जो बॉन्ड ब्रेकडाउन होगा ना उससे जो एनर्जी निकलता है उसको डायरेक्ट हम नहीं यूज कर सकते, हमें एटीपी के फॉर्म में चाहिए। तो एटीपी का सिंथेसिस यहाँ पे होता है और एटीपी को हम बोलते हैं ना, इसलिए एनर्जी करेंसी कहते हैं, ठीक है। अब बता देख, रिस्पायरेशन जैसे हम जानते हैं कि एरोबिक और एनारोबिक दो तरीके से होता है। एरोबिक का मतलब हो गया कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, और एनारोबिक का मतलब बिना ऑक्सीजन के भी हो सकता है। तो अब यहाँ पे आता है कि जैसे प्लांट में बेसिकली एरोबिक रिस्पायरेशन होता है, तो क्या प्लांट में भी ब्रीदिंग जैसा कुछ होता है क्या, ब्रीद कर सकता है क्या? देख ब्रीदिंग का तो नहीं पता, लेकिन प्लांट में डेफिनेटली कार्बन डाइऑक्साइड बनता है तो बाहर निकलेगा और ऑक्सीजन उसको चाहिए ही होता है, तो ये इनटेक करता ही करता है। तो प्लांट में बेसिकली ब्रीदिंग ना होके हम कह सकते हैं कि गैसेस एक्सचेंज चलता है थ्रू द स्टोमेटा और लेंटिसेल्स। उसके अलावा बार्क है, क्यूटिकल्स है, कहीं से भी क्या हो सकता है, प्लांट मतलब स्पेशलाइज होता है किसी भी पार्ट से ऑक्सीजन को रीगेन करने के लिए, है ना। तो plant need no specialised respiratory organ because क्या होता है, each plant part take part take carry its own gases exchanges, ठीक है ना, exchanges needs, so gases transport is very limited, gas का ट्रांसपोर्टेशन होता ही नहीं है। Very low gases exchanges as compare to that animals, मतलब एनिमल में जितना ऑक्सीजन चाहिए प्लांट में उतना नहीं चाहिए, ठीक है। उसके leaves are adapted to maximum gas exchanges, क्योंकि उसमें क्या होता है, स्टोमेटा होता है, ठीक है, और साथ में उसी में क्या होता है, फोटोसिंथेसिस होता है, ठीक है। ड्यूरिंग दिस ऑक्सीजन रिलीज होता है, ठीक है। और दूसरा क्या होगा, लीफ में क्या होगा, जैसे फोटोसिंथेसिस हो रहा था, फोटोसिंथेसिस के बाय प्रोडक्ट में ऑक्सीजन बनता है, ठीक है। तो ऑक्सीजन बाहर से लेने की जरूरत ही नहीं है फिर तो, फिर वही जो फोटोसिंथेसिस वाला जो ऑक्सीजन निकलता है ना, प्लांट उसको यूटिलाइज कर लेता है सेल्स के अंदर, है ना। Most living cells have the contact with the air, तो प्लांट्स में इतना भी कॉम्प्लिकेटेड बॉडी नहीं है, तो इस वजह से बोल सकते हैं कि बहुत सारा पार्ट जो होता है वो सीधे एयर के कॉन्टेक्ट में होता है और वहाँ से ले सकता है तुम्हारा, गैसेस ले सकता है तुम्हारा। तो गैसेस लेने के लिए दो स्ट्रक्चर याद रखना, एक तो स्टोमेटा, एक लेंटिसेल्स। लेंटिसेल्स कहाँ होता है, स्टेम के बार्क के ऊपर प्रेजेंट होता है, ठीक है। एनाटॉमी में हम लोगों ने लेंटिसेल्स के बारे में पढ़ा है, और स्टोमेटा इसके पहले वाले वाटर रिलेशन वाला जो चैप्टर था ना, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट, उसमें हम लोगों ने पढ़ रखा है इसमें, ठीक है। तो ये सब चीजें स्टेम्स पे होता है। अब हम लोग आ जाते हैं मेन अपना रिस्पायरेशन में। तो हम लोग बेसिकली पहले देखते हैं एरोबिक रिस्पायरेशन। तो एरोबिक रिस्पायरेशन अगर हम यूकैरियोट और प्रोकैरियोट दोनों में कंपेयर करके देखते हैं, ठीक है, तो इसमें टोटल तीन स्टेप होता है, glycolysis, दूसरा होता है क्रेब्स साइकिल या TCA cycle, tri carboxylic acid cycles, और ईटीसी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, या ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइजेशन होता है, ठीक है, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइजेशन, ठीक है, तीन स्टेप होता है। तो लेट्स स्टार्ट विद पहले प्रोकैरियोट्स का देखो। तो प्रोकैरियोट में glycolysis, glycolysis का मतलब जो ग्लूकोज ब्रेकडाउन होके किसमें, पायरुविक एसिड में टूट जाता है, ठीक है ना, तो वो साइटोप्लाज्म में हो जाता है। पायरुविक एसिड फिर एसिटाइल कोएंजाइम में चेंज हो जाता है, लिंक रिएक्शंस होता है, तो that's a part of the Krebs cycles का ही पार्ट मान लेते हैं। और ये चीज होता है माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में, कहाँ पे होता है, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में।
देन उसके बाद इस क्रेब्स साइकिल्स के थ्रू बहुत सारा NADH, NADPH, NADH बनता है, एक्चुअली में बनता है, ठीक है। और ये सारे NADH इंटर कर जाता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम एंड दूसरा इसी में एक पार्ट होता है ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन, तो उसमें जाता है और वहाँ पे ये इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन्स में जाके अल्टीमेटली एटीपी का प्रोडक्शन करता है, ठीक है। तो ये तीन रिएक्शंस मतलब होता है यूकैरियोट में। प्रोकैरियोट में भी यही तीन रिएक्शन होता है, लेकिन जगह अलग अलग है, क्योंकि देख प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में माइटोकॉन्ड्रिया तो होता नहीं है, मतलब मेम्ब्रेन बाउंडेड सेल ऑर्गेनिज्म तो होता नहीं है, ठीक है। अब मेम्ब्रेन बाउंडेड सेल ऑर्गेनिज्म नहीं है तो दैट मीन्स माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं होगा, और माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है तो दैट मीन्स समझ ही गए कि अब इनको कोई ना कोई जुगाड़ करना पड़ेगा। तो क्या होगा था इसमें, तो पहला स्टेप जो होता है glycolysis वो साइटोप्लाज्म में हो जाता है, क्रेब्स साइकिल भी साइटोप्लाज्म में हो जाता है, और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के लिए या दैट इज ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन के लिए मेम्ब्रेन चाहिए ही चाहिए, तो मेम्ब्रेन तो नहीं है, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन का एक फोल्डिंग होता है जिसको मेसोसोम कहते हैं प्रोकैरियोटिक में, तो वो वहां पे काम चला लेता है, ठीक है। तो मेसोसोम्स, ठीक है ना, कॉन्ड्रियोसोम्स इसी को हम लोग कहते थे, उसी से ये काम चला लेता हो जाता है तुम्हारा इसमें, ठीक है। तो एक एक करके हम लोगों को देखना, तो पहले हम लोग देखते हैं glycolysis देखते हैं। तो glycolysis में सीधे याद रखना कि ये ऑक्सीडेटिव ब्रेकडाउन होता है ग्लूकोज का, और जिसके वजह से दो मॉलिक्यूल पायरुविक एसिड बनता है, ठीक है ना। और यहाँ पे ऑक्सीजन की अभी तक कहीं जरूरत नहीं है, in absence of oxygen, oxygen हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। साइटोप्लाज्म में होता है, वहां पे देख ही लिया इसमें। इसका बहुत सारा इसको बोलते हैं EMP पाथवे कहते हैं, EMP पाथवे। ये एक्चुअली में तीन साइंटिस्ट हैं, ये तीन साइंटिस्ट हैं, इनके नाम पे EMP पाथवे हम लोग कहते हैं इसमें। और ये एरोबिक हो या एनारोबिक हो, इन दोनों में क्या होता है, ये कॉमन होता है। तो anaerobic it is only process in process in respiration, मतलब ये एक स्टेप ऐसा है कि एरोबिक रिस्पायरेशन चले या एनारोबिक रिस्पायरेशन चले, दोनों में ये कॉमन होता है तुम्हारा। तो एनारोबिक पाथवे भी कह सकते हैं ये, ठीक है। इवन रिस्पायरेशन कैसा है, एरोबिक है तब भी, मतलब ऑक्सीजन हो ना हो कोई प्रॉब्लम नहीं, glycolysis तो होगा ही होगा, ठीक है। प्लांट के केसेस में ग्लूकोज जो है is derive from the sucrose, पता है सुक्रोज क्योंकि वही क्या होता है तुम्हारा ट्रांसपोर्ट होता है, सुक्रोज के फॉर्म में रहता है, और अगर स्टोर होना होता है तो इसमें किस फॉर्म में रहता है, ये तेरा स्टार्च के फॉर्म में स्टोर रहता है, ठीक है। स्टार्च, तो स्टार्च जब टूटेगा ना तो स्टार्च टूट के बनाता है सुक्रोज बना देता है। और जो फोटोसिंथेसिस जो प्रोसेस चल रहा था, फोटोसिंथेसिस में यहाँ पे ये क्या था, ये एक बाई प्रोडक्ट था, सुक्रोज क्या था, ये बाई प्रोडक्ट था, ठीक है, सॉरी बाई प्रोडक्ट बोल रहा, एंड प्रोडक्ट था, ठीक है। तो फोटोसिंथेसिस में जो ग्लूकोज होता है तो ग्लूकोज क्या करता है, फ्रुक्टोज के साथ बाइंड कर सकता है, फ्रुक्टोज के साथ, और फ्रुक्टोज के साथ बाइंड करके बाइंड कर जाता है, और बाइंड करके ये बनाता है सुक्रोज, ठीक है। तो कहीं भी एनर्जी चाहिए प्लांट्स में तो ये सुक्रोज के फॉर्म में ही क्या होता है, ट्रांसपोर्ट होता है, एक जगह से दूसरी जगह सुक्रोज के फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होता है तुम्हारा इसमें। क्लियर है? नेक्स्ट आ जाओ इसमें। <clears throat> हम्म देख अगर मान लो पहले हमें क्या करना है, जैसे ग्लूकोज चाहिए मैंने तेरा इस glycolysis के लिए, तो डाइजेशन में भी पढ़ा है ना कि इन्वर्टेज या सुक्रेज एक एंजाइम होता है जो क्या करता है, सुक्रोज को कन्वर्ट कर देता है ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में चेंज कर देता है, और this two molecule of monosaccharide readily enter to the glycolytic pathway में एंटर कर जाता है। Glucose and fructose are phosphorylated to form the glucose six phosphate by the enzyme hexokinase. तो ये ग्लूकोज या फ्रुक्टोज, ऐसे फ्रुक्टोज भी आगे चाहिए तो, है ना, फ्रुक्टोज भी आगे चाहिए तो आइसोमेराइज होकर फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है। तो अगर मान लीजिए जैसे सुक्रोज टूटता है तो सुक्रोज से एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज बनता है और एक मॉलिक्यूल फ्रुक्टोज बनता है, तो फ्रुक्टोज सीधे क्या करेगा, ये फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में हो जाएगा और जो ग्लूकोज है वो पहले ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट फिर उसके बाद आइसोमेराइजेशन होके फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है तुम्हारा। ये आगे देखते हैं रिएक्शंस में, देखो यहाँ पे स्टेप्स में आ जाते हैं। तो glycolysis में टोटल टेन स्टेप प्रोसेस होता है और इस टेन स्टेप्स में एटीपी यूटिलाइज होता है, दो स्टेप्स में यूटिलाइज होता है। एक होता है ग्लूकोज को ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट करने के लिए एक एटीपी, ठीक है, और यहाँ पे कन्वर्जन होता है फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट का, सॉरी ग्लूको फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट का फ्रुक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट में, तो यहाँ पे भी एक एटीपी चाहिए होता है। देख ये जो glycolysis पढ़े हैं इसके लिए सबस्ट्रेट हम लोगों ने क्या लेकर रखा है, ग्लूकोज लेकर रखा है, सुक्रोज नहीं ग्लूकोज लेके रखा है। वो तो मैंने कहा कि अगर मान लें जैसे सुक्रोज है तो ये ग्लूकोज टूटेगा तो ग्लूकोज देखिए सीधा इस तरह से जाएगा, और अगर मान ले तेरा ग्लू फ्रुक्टोज है तो फ्रुक्टोज में भी दो एटीपी लगेगा। देख पहले फ्रुक्टोज क्या बनाएगा, फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट, और फिर फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में एक और एटीपी लगेगा तो फ्रुक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट में, तो दोनों कहीं ना कहीं यूज हो जाता है तुम्हारा, ठीक है। तो तुम्हें एग्जाम में सीधे इस ग्लूकोज से स्टार्ट करना है, मतलब ये वाला साइकिल लिखना है, इसको नहीं लिखना, वो तो मैं तुम्हें एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, ठीक है। तो अब आ जाते हैं glycolysis में टेन स्टेप प्रोसेस कैसे है। तो पहला स्टेप होता है तुम्हारा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ग्लूकोज सॉरी ग्लूकोज जो है सिक्स कार्बन कंपाउंड होता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है, अभी भी छह कार्बन है। दूसरे स्टेप में क्या होता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का आइसोमेराइजेशन होता है, यहाँ पे आइसोमेराइजेशंस, और आइसोमेराइजेशंस के थ्रू, ठीक है ना, ये चेंज हो जाता है किसमें, ग्लूकोज से फ्रुक्टोज में चेंज हो जाता है। तो ये दूसरा स्टेप। तीसरा स्टेप में यहाँ पे फॉस्फोराइलेशन होता है, सॉरी हाँ फॉस्फोराइलेशन होता है, जिससे क्या होता है एक फॉस्फेट और जुड़ जाएगा, तो यहाँ पे फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट हो जाता है तुम्हारा, छह कार्बन कंपाउंड, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पे इसका ब्रेकडाउन होता है, ठीक है ना। तो ब्रेकडाउन होता है तो ये जो glucose sorry fructose one six phosphate है ना, ये टूट के बनाता है तुम्हारा टूट के बना देता है, यहाँ पे एक मॉलिक्यूल्स बनाता है ट्रायोस फॉस्फेट और एक मॉलिक्यूल्स बनाता है तेरा ट्रायोस फॉस्फेट। दोनों में तो ट्रायोस फॉस्फेट है लेकिन अलग अलग है। एक है तेरा डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट और ये दूसरा है ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट, PGAL इसको हम लोग कहते हैं, PGAL, ठीक है, दो मॉलिक्यूल्स। तो ये दूसरी चौथा स्टेप है। पांचवें स्टेप में क्या होता है कि ये ट्राईहाइड्रोक्सी एसीटोन जो बनाता है तीन कार्बन कंपाउंड, ये भी क्या होता है आइसोमेराइज होकर चेंज हो जाता है किसमें, ये तेरा <clears throat> triose phosphate that is glyceraldehyde three phosphate. तो यहाँ पे एक्चुअली में हम कह सकते हैं कि दो मॉलिक्यूल्स, पहले तो एक मॉलिक्यूल्स था, फिर ये आइसोमेराइज होके बन गया तीन मॉलिक्यूल्स। तो यहाँ पे टोटल तीन मॉलिक्यूल्स जो है, तीन मॉलिक्यूल्स यहाँ पे टोटल बन जाता है तुम्हारा इसमें, ठीक है। टोटल तीन मॉलिक्यूल्स, सॉरी तीन मॉलिक्यूल बोले, टोटल दो मॉलिक्यूल्स क्या बन जाएगा PGAL। देख फिर से सुनना ही समझ में आ रहा तो देख, ये जो फ्रुक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट था, ये टूटता है और बनाता है दो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स, जिसमें एक तो PGAL है, ठीक है, और दूसरा है डाइहाइड्रोक्सी एसिटोफॉस्फेट DHAP, ठीक है। तो ये एक एक मॉलिक्यूल्स था, इससे एक मॉलिक्यूल ये, एक मॉलिक्यूल्स ये बना। अब यहाँ पे क्या होता है, ये DHAP जो है ये आइसोमेराइज्ड होके बना लेता है। तो एक मॉलिक्यूल पहले से था, एक मॉलिक्यूल इसके वजह से कन्वर्ट होके आइसोमेराइज्ड होता है, तो अब ये हो गया दो मॉलिक्यूल्स। तो अब यहाँ से देख जो भी लिखेंगे हम लोग दो दो मॉलिक्यूल्स करके लिखेंगे। अभी तक क्या था, एक एक मॉलिक्यूल्स था, ठीक है, अब दो दो मॉलिक्यूल्स लिखेंगे। ये पांचवा स्टेप था आइसोमेराइजेशन। अब इसके बाद यहाँ पे होता है तेरा इस ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट्स का छठा स्टेप, जिसमें ये फिर से डिहाइड्रोजनेशन होता है। डिहाइड्रोजनेशन से NADH एक बनता है तुम्हारा, यहाँ पे एक स्टेप बनाता है, ये स्टार्ट रखना, एक NADH बना तुम्हारा, ठीक है। और यहाँ पे अब NADH तो बना बना, साथ में क्या बन गया, ट्रायोज बिसफॉस्फेट का फॉर्मेशन हो गया, दैट इज यहाँ पे D P, D P G A one three bisphosphoglyceric acids बन जाता है तुम्हारा, ठीक है, दो मॉलिक्यूल्स। तो ये अभी तक छह स्टेप हुआ टोटल। इसके बाद आते हैं छह स्टेप्स के बाद यहाँ पे देख, ये जो था हमारा वन थ्री बिसफॉस्फोग्लिसरेट्स, तो ये सातवां नंबर स्टेप है। तो सातवें नंबर स्टेप में यहाँ पे एक एटीपी सिंथेसिस हो रहा है तुम्हारा, ठीक है ना। तो मतलब यहाँ पे सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन हो रहा है। क्या हो रहा है यहाँ पे, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन होता है तुम्हारा। देख एटीपी का सिंथेसिस जो होता है दो तरीके से होता है, एक होता है ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन। तो ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन जब लास्ट में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम पढ़ेंगे तो वहां मिलेगा हम लोग को। और एक ये जो है इसको बोला जाता है डायरेक्ट सिंथेसिस हो रहा है ना, इसको तुम बोलो या डायरेक्ट बोल देते हैं, ठीक है ना। डायरेक्ट एटीपी का सिंथेसिस हो रहा है। और एक जो होता है तुम्हारा उसको बोलते हैं हम लोग सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन कहते हैं तुम्हारा इसमें, ठीक है। क्या बोलेंगे हम लोग, सबस्ट्रेट लेवल, सबस्ट्रेट, ये वर्ड याद रखना, लेवल फॉस्फोराइलेशंस, जिसमें एटीपी का सिंथेसिस होता है, ठीक है, एसएलपी है ना। उसके बाद जब ये सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन होता है तो ये वन थ्री बीस फॉस्फोग्लिसरेट चेंज हो जाता है थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड्स में, क्योंकि एक फॉस्फेट निकल गया। अब यहाँ पे ये आठवां स्टेप, तो आठवां स्टेप में ये चेंज हो जाता है किसमें, टू फॉस्फोग्लिसरेट में चेंज हो जाता है। और टू फॉस्फेट में यहाँ पे डिहाइड्रेशन होता है, डिहाइड्रेशन से एक मोलिकुलर वाटर निकलता है और ये चेंज हो गया किसमें, तुम्हारा फॉस्फोइनोल पायरुवेट में, फॉस्फोइनोल पायरुवेट में, ठीक है, फॉस्फोइनोल पायरुवेट में चेंज हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ से फिर से क्या होता है, ये नौवां नंबर स्टेप था और ये लास्ट है टेंथ स्टेप, और टेंथ स्टेप में फिर से क्या होता है, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइजेशन होता है, जिससे एक एटीपी और बन गया, तो ये दूसरा एटीपी का सिंथेसिस। तो अब यहाँ पे जो सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइजेशन कहाँ कहाँ हुआ था, एक था स्टेप नंबर सात और एक था स्टेप नंबर दस, दो जगह पे। तो यहाँ पे टोटल कितना एटीपी बनेगा, <clears throat> देख ए यहाँ पे दो दो मॉलिक्यूल्स, तो दो चला ना तो दो दो चार, टोटल चार मॉलिक्यूल्स बनेगा, फोर एटीपी बनता है। अब देख फिर से कैसे बना, देख जब ये दो मॉलिक्यूल्स है तो दो मॉलिक्यूल्स एटीपी बनेगा, यहाँ पे भी ये जब दो मॉलिक्यूल्स है तो यहाँ पे भी क्या होता है दो मॉलिक्यूल्स, तो दो दो चार, टोटल चार एटीपी बनता है। और एक था तुम्हारा ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन, जहाँ पे ये छठा नंबर स्टेप था, यहाँ पे क्या बना तेरा दो molecules NADP, sorry NADPH plus H plus बनता है, ऐसे लिखते हैं हम लोग यहाँ पे, ऐसे दो दो प्लस लगा के लिखते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो इस तरह से। और एनएडीपीएच जो होता है ध्यान में रखना, एनएडीपीएच ये आगे चल के ना एक एनएडीपीएच जो है तीन एटीपी बनाता है, तो यहाँ पे दो है तो टोटल कितना हो जाएगा, सिक्स एटीपी बनता है, ठीक है। आगे लिखा है, देखिए यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं, रुक जाओ, सब लिख रखा है आगे, थोड़ा सा एक चीजें दिमाग में रखना पड़ेगा तुम लोग को, ठीक है। देखो ये ध्यान ले, अभी देख ले, ध्यान में रख लेना। हम्म, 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 देखो जब ऑक्सीडेशन होता है वन एन ए डी एच का तो तीन ए टी पी, और एफ ए डी एच टू का अगर होगा तो टू ए टी पी बनाता है, ठीक है। तो यहाँ से इसको ध्यान रखना। तो एक एन ए डी एच बना इस अभी glycolysis में, एक एन ए डी एच बना है ना, तो एक एन ए डी एच का मतलब हो गया तेरा कि तीन, एक एन ए डी एच का मतलब हो गया तीन ए टी पी, तो दो एन ए डी एच बना है, दो बार हो रहा है रिएक्शंस, तो इस तरह से टोटल कितना हो जाएगा सिक्स, तो टोटल कितना बन गया यहाँ पे दस एटीपी बना है। लेकिन यहाँ पे यूज भी हुआ था, यूज्ड, यूज्ड, यूज्ड कहाँ कहाँ हुआ था, स्टेप नंबर वन और स्टेप नंबर तीन। तो यहाँ पे यूज हुआ है, यहाँ पे यूज्ड हुआ है और यहाँ पे भी क्या हुआ है, यूज्ड हुआ है, ठीक है। One and three, one and three यहाँ पे यूज हुआ है, तो दो यूज हो गया। और वहाँ एक एक मॉलिक्यूल्स नहीं करना है, वहाँ पे एक एक मॉलिक्यूल्स था, यहाँ पे दो एटीपी यूज हुआ है, तो यहाँ से माइनस कर देते हैं दो एटीपी का, तो टोटल नेट एटीपी कितना बन गया यहाँ पे, नेट हो गया है तुम्हारा एट एटीपी। तो यहाँ से हमें एटीपी का फायदा हुआ है बस अभी तक, ठीक है ना, एट एटीपी का फायदा हुआ है। अब यहाँ पे ये जो पायरुविक एसिड है, पायरुविक एसिड क्या होता है, की प्रोडक्ट होता है glycolysis का, जो कि अल्टीमेटली बना होता है। और it, it metabolize fat depends on the cellular needs, मतलब इसका फर्दर मेटाबोलाइजेशन कैसे होगा, अब वही आता जाता है ना, ऑक्सीजन अगर है, अगर इस स्टेप के बाद मतलब ऑक्सीजन है तो अब यहाँ से मूव कर जाएगा एरोबिक वाले में, मतलब बाकी के जो दो स्टेप पढ़ा था उसमें, और अगर मान लें ऑक्सीजन नहीं है तो ये मूव कर जाता है FERMENTATION में की तरफ मूव कर जाता है, ठीक है, यहाँ तक लेंगे इसमें। तो अब मान लें यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं है, और ऑक्सीजन नहीं है तो अब ये मूव कर गया किसमें, एनारोबिक RESPIRATION की तरफ, और एनारोबिक RESPIRATION को हम लोग यहाँ पे FERMENTATION भी कहते हैं। तो यहाँ पे अब क्या होगा, इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन क्या होता है, अब ये जो पायरुविक एसिड है that is glucose का इनकम्प्लीट इसका ऑक्सीडेशन होता है, इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज, ठीक है ना, एनारोबिक कंडीशंस में। और इट विल मे टेक किसमें, प्रोकैरियोटिक सेल्स में भी हो सकता है और यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक में भी हो सकता है, जैसे हम लोग के मसल सेल्स में भी होता है, ठीक है। तो इसके बेसिस पे हम लोग दो तरह का हम लोग FERMENTATION कहते हैं, एक होता है अल्कोहलिक और एक होता है lactic acid fermentation. तो अल्कोहलिक FERMENTATION कहाँ होता है, ध्यान में रखना, पहले तो ईस्ट में, और lactic acid fermentation कहाँ होता है, ये सम बैक्टीरिया भी है और हम लोग का स्केलेटल मसल्स में भी, लिख देता हूँ स्केलेटल मसल्स में भी होता है, तो दोनों जगह पे होता है, स्केलेटल मसल्स में भी होता है और ईस्ट सेल्स में। तो ईस्ट सेल्स में अल्कोहलिक FERMENTATION होता है और यहाँ पे हम लोग का कुछ अलग बैक्टीरिया उसमें लैक्टिक एसिड, और मसल्स में भी होता है लैक्टिक एसिड। मसल्स में क्या होता है, जैसे मान ले तुम लोग कहीं ट्रैकिंग पे गए तो बहुत चला बहुत चला बहुत चला, तो इतना चला कि नहीं शाम को जब आते हैं या दूसरे दिन पैर एकदम पूरा दर्द करने लगता है, वो दर्द होता है कि मसल थक गया है प्लस फैटी एसिड बना हुआ है, और फैटी एसिड बनने की वजह से मसल्स में पेन होता है तुम्हारा, सॉरी फैटी एसिड बोलना, लैक्टिक एसिड बन गया है और उसी लैक्टिक एसिड की वजह से मसल्स में पेन होता है तुम्हारा। अब यहाँ पे देख रिएक्शंस क्या होता है, देखिए यहाँ पे ध्यान से देखना। अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, जैसे ग्लूकोज ये लिए तो ग्लूकोज से ग्लिसरल्डिहाइड बना थ्री फॉस्फेट, और उसके बाद फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, फिर उसके बाद पायरुविक एसिड बन गया फॉस्फेनोल पायरुवेट, और फॉस्फेनोल पायरुवेट से अल्टीमेटली पायरुविक एसिड। यहाँ तक का स्टेप क्या था, glycolysis वाला था, अभी तक कॉमन था। देख लैक्टिक एसिड्स में क्या होता है, अगर ये पायरुविक एसिड जो है ये थ्री कार्बन कंपाउंड है, ठीक है, थ्री कार्बन कंपाउंड है लैक्टिक एसिड, ठीक है। तो ये हो गया तेरा lactic acid fermentation. और अगर मान ले यहाँ से क्या होता है, और यहाँ पे देख उल्टा क्या होता है, देख यहाँ पे एक एनएडीएच बना था ना, ये यहाँ पे उल्टा यूज भी हो गया, समझे, यूज हो गया तुम्हारा, ठीक है, टोटल यूज हो गया यहाँ पे, समझ में आ रहा है ना। उसी तरह से जब पायरुविक एसिड्स का क्या होता है, इसका जब डिहाइड्रोजनेशन होता है तो इसमें दो कार्बन कंपाउंड बनता है, इथेनॉल और एक कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाता है, समझे। तो देख अगर मान लीजिए जैसे एनएडीपीएच हटा देते हैं तो टोटल हम लोग का कितना बना था, अगर हम डायरेक्ट देखते हैं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन से, तो सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन के थ्रू बना था एट बना था, नहीं नहीं एट एट नहीं, रुक जाओ, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन के थ्रू हम लोग का बना था चार एटीपी बना था, समझे, टोटल कितना फोर एटीपी बना था, ठीक है, और दो यूज भी हो जा रहा था, कितना, दो यूज माइनस टू कर देते हैं टू एटीपी। तो इस तरह से अगर हम देखते हैं FERMENTATION में तो ओनली टू एटीपी का प्रोडक्शन होता है, ओनली टू एटीपी का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। आगे लास्ट में कहीं पे कंपेयर किया हुआ तो मैंने तो वहां पे लिखा भी है, तो वहां पे एक बार देख लेंगे, ठीक है, यूज हो जाता है, ठीक है। तो ये ये भी ध्यान में रखना। तो ये है अल्कोहलिक FERMENTATION, मतलब इसको बोलते हैं अल्कोहलिक FERMENTATION जो कि ईस्ट में होता है, और ये lactic acid fermentation जो अदर बैक्टीरिया और स्केलेटल मसल्स में होता है तुम्हारा। तो कोई बात नहीं, स्केलेटल मसल्स भले एटीपी दो ही एटीपी बनाए, लेकिन एटीपी बनाएगा तभी तो मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है, अदरवाइज कॉन्ट्रैक्शंस नहीं होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट आ जाते हैं आगे हम लोग। अब ये जो रिड्यूसिंग एजेंट था एनएडीएच वगैरह जो बना था, अच्छा यहाँ पे ये ऐसे क्या लिखा हुआ है इसको जरा देखना तुम लोग, ठीक है। देख एक्चुअली में ये जो एनएडीएच है तो कुछ लोग इसको NADH2 भी लिखते हैं, या हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं और NADH plus H plus ऐसे, क्लियर है। या फिर सीधे अगर मान लो मैं कभी भी अगर लिखता हूं NADH, ठीक है, तो मतलब समझना कि इन दोनों को में से किसी को लिखा है, तो ये तीन तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। देख सबसे मोस्ट ऑथेंटिक मतलब सबसे सही तरीका ये है, लेकिन फिर भी मतलब देख अब बार बार ये H plus H plus लिखना थोड़ा मुश्किल होता है, तो ये हम लोग लिख लेते हैं। That means इस NADH के साथ दो प्रोटॉन जुड़ा हुआ है, यहाँ पे देख लिखा ना दो, इस तरह से, तो दो प्रोटॉन जुड़ा हुआ है, ये तो बिल्कुल गलत तरीका है, इसको तो यूज ही मत करना, या तो इसको यूज करो या तो इसको यूज करो, ठीक है, बट ध्यान रखना इसके साथ दो H plus है, ठीक है।
The reducing agent NADH reoxidize to the NADH in both process. और एनिमल में ऑक्सीजन एडुकेट दैट क्या हो जाता है, एक्सरसाइज, मतलब अभी खत्म हो गया ना। अरे इन दो बोथ प्रोसेस मतलब FERMENTATION की बात करें ये लोग, एक FERMENTATION में क्या हो गया, यहाँ पे यूज हो गया ना, ये FERMENTATION में क्या हो गया, यूज हो गया, वही बोला तुम्हारा यूज हो गया। In animals when the oxygen is inadequate during the exercise the pyruvic acids क्या हो जाता है, in muscles is reduced to lactic acid, और लैक्टिक एसिड डिहाइड्रोजनेज एंजाइम के प्रेजेंस में होता है, तो मतलब यहाँ बनता है नेट एटीपी कितना बनता है, तो नेट एटीपी दो बनता है ना। देख दो एटीपी बना था glycolysis के थ्रू, दो यूटिलाइज हो गया था तुम्हारा, तो अल्टीमेटली हमें दो एटीपी बनता है। अब इसका ड्रॉबैक क्या है FERMENTATION का, तो ये देखो भाई क्या होता है कि एक तो सबसे पहले तो बहुत ही कम एनर्जी बनता है, ओनली सेवन परसेंट एनर्जी, मतलब एटीपी दो ही बन रहा है ना। अगर नॉर्मल ऑक्सीजन के प्रेजेंस में देखेंगे ना तो थर्टी एट एटीपी बनता है टोटल, और यहाँ पे सिर्फ दो बन रहा है। तो less than two percent seven percent of energy is glucose release and not all the not all of the it's trapped as a high energy bonds, है ना। तो एटीपी भी नहीं ढंग से बना, और इसमें जो इसे अल्कोहल बना या फिर ये एसिड बना तो ये हैजार्डस हो सकता है, ठीक है ना, हैजार्डस प्रोडक्ट्स हो सकता है। तो अगर मान लीजिए जैसे इस भी अगर मान लीजिए अल्कोहलिक FERMENTATION कर रहा है ना, तो ज़्यादा अल्कोहल अगर अक्युमुलेट होता है तो उल्टा उसी के लिए टॉक्सिसिटी होने लगता है, ठीक है। तो ये हैजार्डस मटेरियल्स भी होता है।